हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो मैं आपका अपना Gaurav Babu एक बार फिर स्वागत करता हूं Unacademy studio bridge में। तो गाइज, मेरा जो लेक्चर है जो आज का, ये आज उन बच्चों के लिए है, उन लोगों के लिए है, उन कॉलेज गोअर के लिए, जॉब गोअर्स के लिए, जिन्हें लगता है कि वो लाइफ में अकेले हैं। उनको लगता है कि यार मैं तो अकेला फंस गया, अपने अकेलेपन को लेके रोते रहते हैं हमेशा। तो मेरे बच्चों, मैं बता दूं आज आपको कि ये जो तुम्हारा अकेलापन है यही तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत है। आ रही बात समझ में? ये जो तुम्हारा अकेलापन है यही तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत है। कैसे सबसे बड़ी ताकत है इसको समझते हैं, ठीक। तो ये जो मेरा वीडियो उन बच्चों के लिए जिनको लगता है कि वो अकेले पड़ गए हैं, लाइफ में कुछ नहीं कर पा रहे हैं, मैं तो अकेला हूँ साहब, मैं क्या करूँ साहब, मैं तो अपने बाप का अकेला बेटा हूँ साहब, मैं तो अकेला हूँ, अकेला अकेला अकेला। बेटा ये जो अकेलापन है ना, यही तुम्हारी ताकत है। इसको अपने ऊपर ताकत के रूप में इसको हमें आगे बढ़ाना है, ना कि इसको पकड़ के बैठ जाना कि मैं अकेला हूँ। कैसे मैं समझाता हूँ अपने वीडियो के माध्यम से। तो गाइस ध्यान से सुनिएगा जो बताने जा रहा हूँ, बहुत ही बड़ी बात बताने जा रहा हूँ आपके अकेलेपन के लिए। तो देखिए गाइस, जो बच्चे मुझे पहली बार सुन रहे हैं तो मैं उनको थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन देना चाहूंगा पहले। बच्चों, मेरा नाम Gaurav Babu है और I have been teaching for more than 5 years in the field of GATE and IES। अपने इस टेन्योर में मैंने करीब 15,000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स को ट्रेन किया है for the GATE and IES, जो आज अच्छे PSUs के अंदर, अच्छे गवर्नमेंट जॉब के अंदर वर्किंग में है। Apart from that I am the motivational speaker also. मैं बहुत सारे मोटिवेशनल सेमिनार ले चुका हूँ in the various colleges in India, including the IITs and NITs। Apart from that GATE के एग्जाम को कई बार क्रैक कर चुका हूँ और PSUs के अंदर मैं वर्किंग में भी रह चुका हूँ गाइज। तो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लग रहे हैं, आपको लगता है कि मेरे साथ जुड़ के कुछ अच्छा हो सकता है गाइज, तो मुझे इस लिंक पर फॉलो करिए। This is my promise कि मेरे वीडियो को अगर आप लाइक कर रहे हैं, आपको समझ में आ रहा है, तो this is my promise कि वो वीडियो आपको पक्का हेल्प करने वाले हैं, 100% हेल्प करने वाले हैं। ठीक है गाइज, तो चलिए आगे अपनी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हैं। Unacademy Plus एक ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। थोड़ा सा मैं इसके बारे में बताना चाहूँगा क्यों ये सबसे बेस्ट है इस वक्त इंडिया में। Because जो Unacademy Plus है, यहाँ पे इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर पढ़ा रहे हैं। यस, और हम लोग केवल इंजीनियरिंग की फील्ड में ही नहीं, हम पूरे सारे फील्ड में, हम सारे नॉन टेक्निकल, टेक्निकल सारे एग्जाम्स की तैयारी करवा रहे हैं। और अनअकैडमी उन प्रोफेसर्स को, उन फैकल्टीज को हायर कर रहा है जो इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट में पढ़ा चुके हैं, जिनके पास अथा एक्सपीरियंस है। For example if I will talk about myself only, तो मैं पिछले 5.5 सालों से ज़्यादा से पढ़ा रहा हूँ और मैंने 15,000 से ज़्यादा लोगों को ट्रेन किया। मेरे पढ़ाए हुए बच्चे IAS officer तक हैं, तो can you imagine. तो यहाँ पे एक्सपीरियंस फैकल्टीज आपको पढ़ा रही हैं। तो आप मेरी बातों को मत मानिए, खुद एक दिन लेक्चर लिस्ट लेके देखिए और just feel the difference in your knowledge. ठीक ना, what is the Unacademy Plus, क्या फायदा है इस Unacademy Plus का?
तो गाइज यहाँ पे आपको अपने टाइम के अकॉर्डिंग शेड्यूल मिलने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने टाइम के अकॉर्डिंग शेड्यूल सेलेक्ट कर सकते हैं। आप कॉलेज गोअर हैं, आप जॉब गोअर हैं, आपको टाइम की मिसमैचिंग होती है आपकी ऑफलाइन क्लासेस का, तो यहाँ पे ऐसा नहीं होने वाला। आपको अपने हिसाब से टाइम सेलेक्ट करना है और उसी टाइम पे आपको आपकी क्लास मिलेगी। इसके अलावा लैंग्वेज ऑफ your choice, आपको अगर हिंदी समझने में दिक्कत हो रही है, इंग्लिश समझने में दिक्कत हो रही है, या आप किसी रीजनल लैंग्वेज में पढ़ना चाहते हैं, तो गाइस सारी लैंग्वेज की फैसिलिटी यहाँ पे अनअकैडमी आपको दे रहा है। आप इंग्लिश में लेक्चर ले सकते हैं, हिंदी में ले सकते हैं, मलयालम में ले सकते हैं, जैसे आपको लगता है आप जिस लैंग्वेज को प्रेफर करना चाहते हैं वहाँ आप यहाँ पे आपको मिलने वाली है, जो कि जनरली ऑफलाइन कोचिंग के अंदर नहीं होता। इसके अलावा अनलिमिटेड प्रैक्टिस, आपके पास वीडियो लेक्चर रिकॉर्डेड फॉर्म में सेव हो जाएगा। आप उस वीडियो लेक्चर को कई बार रिपीट करके डाउनलोड करके बार बार देख सकते हो। उससे क्या होगा, जो भी डाउट आपका अटका हुआ था वो क्लियर हो जाएगा, जो कि ऑफलाइन क्लासेस में पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि ऑफलाइन क्लासेस में एक बार सब्जेक्ट खत्म हुआ, फैकल्टी अपने घर चली जाती है, फिर आप डाउट वाउट किससे पूछो, सब धरा रह जाता है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है, आप यहाँ पे आपको अनलिमिटेड प्रैक्टिस मिलने वाली है। इसके अलावा आप अपने एजुकेटर से चैट पे बात कर सकते हैं, उनसे इंटरेक्टिव पोल्स में हिस्सा ले सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। एंड the best thing जो हमेशा मैं अपने लेक्चर में बोलता हूँ, जो अनअकैडमी के बारे में मुझे लगती है, वो ये है कि आपको जहाँ पढ़ाई करनी है वहाँ पढ़ाई करिए, जब पढ़ाई करनी है तब पढ़ाई करिए। मतलब कोई बाउंडेशन नहीं है कि कोचिंग का टाइम फिक्स है साहब, इसी टाइम पे पढ़ाई होगी, जो कि ऑफलाइन कोचिंग्स में होता है कि भैया 9 से 12 की कोचिंग है, ऐसा नहीं है। आपको जब मन करता है आप तब पढ़िए। The best thing, for an example, आपकी ऑफलाइन कोचिंग आपके घर से मान लो 200 किलोमीटर, 20 किलोमीटर या 15 किलोमीटर दूर है, तो उसमें आने जाने में आपको 2 से 3 घंटे खराब होंगे। वो टाइम आपका यहाँ बच जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको आपके घर पे ही लेक्चर मिलने वाला है। आ रही बात समझ में? चलिए तो आगे मूव करते हैं। अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना, आप सब्सक्रिप्शन के बारे में सोच रहे हैं गाइस, तो लेने से पहले ये GPS code live याद कर लें। GPS live code, ये मेरा यूनिक रेफरल कोड है। जैसे आप इस कोड को डालेंगे पेमेंट करने से पहले तो आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। कितने परसेंट का? 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा गाइस, ठीक है। तो यहाँ डिफरेंट सब्सक्रिप्शन दे रखे हैं, 1 महीने का, 3 महीने का, 24 महीने का। तो जो भी आपको अकॉर्डिंग टू your requirement अच्छा लगता है आप यहाँ से उसको सेव कर सकते हैं। यस, और फॉर एग्जाम्पल 24 महीने का मतलब 2 ईयर्स, 2 ईयर्स के प्रोग्राम की जो फीस है वो 40,000 है, ठीक है। और जैसे आप इस कोड को डालेंगे GPS live को, ये फीस कितनी रह जाएगी? 36,000। मतलब ये आपको करीब 1500 रुपये पर मंथ पड़ने वाली है। कितने? 1500 रुपये पर मंथ, मतलब 2000 से कम पड़ने वाली है आपको ये फीस। इसी के साथ ये 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन दे रखा है जो 25,000 फीस है। जैसे आप इस GPS live code को डालेंगे ये फीस कितनी रह जाएगी? 22,500, मतलब 10% का आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिल गया। कितना? 2200 रुपये, 2250 रुपये का आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिल गया बेटा यहाँ पर। समझ में आ रही है बात? तो मेरे बच्चों 2500 रुपये का, सॉरी 2500 रुपये का आपको यहाँ पर इंस्टेंट डिस्काउंट मिल गया। तो गाइज इस GPS live code को डालना ना भूलें अपने पेमेंट करने से पहले, ताकि आपका 10% सेविंग हो जाए, ठीक। बाकी जो gate 2020 देने वाले हैं तो उनको बोलूँगा 3 मंथ का सब्सक्रिप्शन लें या 1 मंथ का सब्सक्रिप्शन उनके लिए फिलहाल काफ़ी है ना। तो ये करना कैसे है इसको, इसके लिए आपको अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड करना है, वहाँ से गेट सेक्शन को जाना है और सब्सक्रिप्शन पर जाके जो भी आप सेलेक्ट करते हैं वहाँ से सब्सक्रिप्शन सेलेक्ट करके यहाँ पे फीस भर देनी है। बट फीस भरने से पहले GPSLIVE, ये कोड डालना ना भूलें, अदरवाइज फिर 10% डिस्काउंट नहीं मिलेगा। चलिए गाइस, तो स्टार्ट करते हैं अपना सेक्शन। जो सेशन है that is अकेलापन। तो अकेलेपन की बात करते हैं तो when you are alone then you feel fear. बिल्कुल सही बात है, जब हम अकेले होते हैं तो हमें डर लगता है, इसमें लाजमी है यार, डर लगना बहुत ऑब्वियस सी बात है कि यार मैं कहीं अकेला बैठा हूँ तो मुझे डर लगेगा। लेकिन ये डर नहीं है, यही आपकी ताकत है। इस डर को आपको ताकत में कन्वर्ट करना है। कैसे करना है समझाता हूँ। सबसे पहले एक एग्जाम्पल लेता हूँ। फॉर एन एग्जाम्पल, मैं बहुत सारी जगह पे सेमिनार लेता हूँ, तो मैं उनको बच्चों को प्रेरित करता हूँ, उनको बताता हूँ कि यार गेट की तैयारी करो या आप आईएएस की तैयारी करो, आप ऑलरेडी कॉलेज में इंजीनियरिंग पढ़ रहे हो, उसको थोड़ी सी नई डायरेक्शन दे दो तो आपको अच्छा सिलेक्शन मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, मैं किसी कॉलेज में सेमिनार लेने गया तो मैं देखता हूँ वहाँ 400 बच्चे बैठे हुए सेमिनार हॉल में। This is called भीड़, इसको बोलते हैं भीड़। 400 बच्चों की भीड़ है और मैं यहाँ पे सेमिनार ले रहा हूँ। अब मैं उनको मोटिवेट कर रहा हूँ कि गाइस आप लोग ऑलरेडी 400 इंजीनियरिंग, आप लोग 400 बच्चे इंजीनियरिंग कर रहे हो, ठीक है, आप 400 बच्चे इंजीनियरिंग कर रहे हो, क्यों ना एक काम किया जाए कि इस इंजीनियरिंग को थोड़ी सी नई डायरेक्शन दे दें, हम लोग कुछ अलग कर लें हल्का सा, ठीक। तो मैं उन्हें हमेशा एक बात बोलता हूँ कि जिंदगी में सक्सेस होने के लिए कुछ अलग करो। क्या करो? कुछ अलग। ये मैं नहीं बोलता, ये बात बोली थी शिव खेड़ा जी ने कि हर शख्स जो जीतता है वो कुछ नया नहीं करता, हर शख्स जो जीतता है वो कुछ नया नहीं करता, वो हर काम को अलग ढंग से करता है। तो मैं बच्चों से पूछता हूँ गाइस आप लोग इंजीनियरिंग कर रहे हो, आप कुछ नया कर रहे हो क्या, कुछ अलग कर रहे हो? नहीं, हजारों लाखों लोग इंजीनियरिंग कर रहे हैं। तो सक्सेस होने के लिए आपको क्या करना होगा? कुछ अलग करना होगा, ठीक। तो ये 400 बच्चों का जब मैं सेमिनार ले रहा हूं तो सारे के सारे इंजीनियरिंग कर रहे हैं, तो ये बच्चे कुछ अलग कर रहे हैं क्या? ऐसे हजारों कॉलेज इंडिया भर में चल रहे हैं, हजारों लाखों स्टूडेंट इंजीनियर्स पैदा हो रहे हैं। तो मेरे बच्चों, क्या ये इंजीनियर्स कुछ अलग कर रहे हैं? नहीं। तो मैं उनको मोटिवेट करता हूं कि बेटा एक काम करो, कुछ अलग करो, कुछ अलग करो। कुछ अलग क्या हो गया? अपनी जो स्टडी आप लोग कर रहे हो उसी स्टडी को एक नया रूप दे दो। मतलब गेट की तैयारी करने लगो या आईएएस की तैयारी करने लगो, या अभी से सोचो अपने भविष्य के बारे में और अभी से प्रिपरेशन चालू करो। तो इन 400 बच्चों में से आपको क्या लगता है 400 को 400 मोटिवेट होते हैं? नहीं, नेवर, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। आधे से ज्यादा तो मुझे गाली दे रहे होते हैं कि भाई तू जा यार, क्यों पका रहा है हमें। क्योंकि गाइज सबके बस की नहीं है आईएएस बनना, सबके बस की नहीं है आईएएस बनना, सबके बस की नहीं है ऑफिसर्स बनना। इसलिए ये वही लोग होते हैं जो बोल रहे होते हैं भाई यार तू जा क्यों पका रहा है, ठीक। तो सबके बस की नहीं आईएएस आईएएस और ऑफिसर्स बनना, इसलिए 400 में से कुछ ही बच्चे होते हैं। मैं बोलूं पता कितने, इन 400 में से मात्र 4 या 5 ही बच्चे होंगे जो मुझे ढंग से सुन रहे होंगे। तो मेरे बच्चों सुनो, 400 की ये क्या थी, ये भीड़ थी, ये फालतू का रश था। वो 400 में से कितने बच्चे सुनते हैं? 4। अब ध्यान से सुनिए, 4 बच्चे होते हैं जो मोटिवेट होते हैं, उनको लगता है कि हाँ चलो लाइफ में कुछ करते हैं। अब होता क्या है, इधर रह गए 396 बच्चे, और इधर ये चार अलग से अकेले आ गए। अब देखो एक तरफ 396 की भीड़ है और इधर ये चारों अकेले हैं। ये लोग क्या कर रहे हैं, ये कॉलेज के प्लेसमेंट की तैयारी कर रहे हैं या ये किसी और चीज को देख रहे हैं या अपनी मटर गश्ती में मस्त हैं, है ना, ये बर्थडे मना रहे हैं, सेलिब्रेशन कर रहे हैं। और ये बच्चे चारों क्या है, ये मुझसे मोटिवेट होके पढ़ाई करने लग गए गेट की या अपने सुंदर भविष्य की पढ़ाई करने के लिए लग गई है। लेकिन चूंकि एक तरफ 396 लोग हैं, एक तरफ भीड़ बहुत ज्यादा है और एक तरफ ये चार अकेले हैं, तो ये चार आपस में बात करते हैं कि अरे यार वो देख इतनी भीड़ तो वहां जा रही है और पता नहीं यार हम लोग कुछ गलत तो नहीं कर रहे यार, पूरी दुनिया तो वहां लगी हुई है और हम चारों अकेले रह गए। तो ये जो अकेलापन आया इन चारों के बीच में कि यार एक तरफ भीड़ है, एक तरफ हम चारों अकेले हैं, तो नो डाउट इन चारों को क्या लगेगा, फियर, डर लगेगा। इनको एक डर लगेगा कि नहीं यार पता नहीं यार पूरी भीड़ तो वहां है, हम पता नहीं यहां अकेले क्या कर रहे हैं। तो मेरे बच्चों डर लगना लाजमी है, डर लगता है, बिल्कुल लगता है, सबको लगता है, लेकिन इस डर को हावी नहीं होने देना, इस डर को ही हमें अपनी ताकत बनाना है। क्योंकि जब हम अकेले होते हैं, देखो ये 400 बच्चों की भीड़ में से 4 बच्चे अकेले हो गए, ये 4 बच्चे जैसे अकेले हुए तो क्या हुआ, इनको डर लगेगा कि यार पता नहीं 396 मतलब भीड़ कहीं और जा रही है और हम लोग तो पता नहीं कुछ और ही तैयारी कर रहे हैं यार। तो मेरे बच्चों नो डाउट डर लगेगा, लेकिन मैं बोलता हूं लगने दो, बिल्कुल लगने दो। क्यों? क्योंकि अब सुनना मेरी बात ध्यान से, क्योंकि if you are alone then you are on the right track. अगर आपको लगता है कि आप अकेले हो तो समझ जाओ बिल्कुल सही ट्रैक पे हो। समझ में आ रही मेरी बात? अगर आपको लगता है कि यार मेरे सारे दोस्त तो पता नहीं प्रिपरेशन कर रहे हैं अपने कॉलेज प्लेसमेंट की, मैं अकेला आईईएस की तैयारी कर रहा हूं, तो मेरे बच्चों कॉलेज का प्लेसमेंट कितने का होता है? 20 लाख का maximum. IES, IAS, can you imagine? पूरे जिले पे राज होगा तुम्हारा, पूरी दुनिया तुम्हें जानेगी। तो तुम्हारा सपना अगर बड़ा है तो बेटा तुम्हें भीड़ से अकेले हटना ही पड़ेगा, और भीड़ से जब तुम हटोगे तो तुम्हें डर लगेगा, और जब तुम्हें डर लगेगा तो मैं gaurav babu तुमसे पूरा सीना ठोक के बोलता हूं कि जब तुम अकेले हो तो समझ जाओ राइट ट्रैक पे हो। किस पे हो? राइट ट्रैक पे। कैसे? समझिए ध्यान से। अब एक एग्जांपल लेता हूं इंडियन रेलवेज का, बहुत छोटा सा एग्जांपल। इंडियन रेलवेज की बेटा मैं बात करता हूं आपसे, मैंने यार रेलगाड़ी का पिक भी ले रखा है। तो आप जो जो लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं, मैं श्योर हूं कि सारे 99% लोग इंडियन रेल में बैठे होंगे। तो मेरे बच्चों भारतीय रेल की बात करूं तो भारतीय रेल में 3-4 तरीके के डिब्बे होते हैं। सबसे पहला इधर जो कोच होता है इंजन के बगल में, वो जनरल कोच होता है। कैसा कोच होता है? जनरल। उसके बाद जो कोच आता है वो आता है स्लीपर। कैसा आता है? स्लीपर। उसके बाद फिर जो कोच आता है वो आता है थर्ड एसी, ठीक है। उसके बाद जो कोच आता है वो आता है सेकंड एसी। उसके बाद जो कोच आता है वो आता है फर्स्ट एसी। आ रही बात समझ में? फर्स्ट एसी और the executive class भी इसको बोलते हैं, ठीक है, एग्जीक्यूटिव क्लास। तो मेरे बच्चों कितने कोच हो गए? 1 2 3 4 5 कोच मैंने आपके यहाँ बना दिए। अब मेरे बच्चों ध्यान से सुनिएगा जो बताने जा रहा हूं। सबसे ज्यादा भीड़ किस कोच में होती है? सबसे ज्यादा भीड़ किस कोच में होती है? जनरल कोच में। सबसे ज्यादा भीड़ इस कोच में होती है। 500-500 बंदे एक कोच में बैठे होते हैं। सबसे ज्यादा भीड़ जनरल कोच में, उससे कम भीड़ स्लीपर वाले कोच में, उससे कम भीड़ थर्ड एसी में, उससे कम भीड़ सेकंड एसी में, सबसे कम भीड़ फर्स्ट एसी में। बंदा फर्स्ट एसी में अकेला केबिन में बैठ के, अकेला केबिन में बैठ के सफर करता है। Are you getting my point? तो सब जहां ज्यादा भीड़ है, जहां नंबर ज्यादा है, वहां कंफर्ट चेक करो। वहां कंफर्ट क्या है, वहां औकात नहीं है कोई। जैसे जैसे नंबर घट रहे हैं, स्लीपर में आए हम, स्लीपर से थर्ड एसी में आए हम, थर्ड एसी से 2A में आए और 2A से हम आ गए फर्स्ट ए में। जैसे हम फर्स्ट एसी में आए, हम क्या देख रहे हैं कि नंबर घट गए। यहां कितने बंदे थे? 500, फिर यहां कम हुए, यहां और कम हुए, यहां हमको और कम हुए। फर्स्ट एसी में कितने बंदे बैठे हैं? एक या दो बंदे बैठ के जा रहे हैं, केबिन बंद करके आराम से अकेले। यानी कि यहां पे क्या हो गए, नंबर बिल्कुल कम हो गए, अकेले हो गए एक तरह से, यानी ये अलोन हो गए, इनके नंबर कम हो गए। मेरे बच्चों जब नंबर कम होने लगे, जब संख्या घटने लगे, तो समझ जाओ आपकी औकात बढ़ रही है, समझ जाओ आपकी औकात बढ़ रही है। आ रही बात समझ में? तो यहाँ पे क्या था, जनरल कोच में 500-500 बंदे ठूस ठूस के बेचारे घुसे हुए हैं, गरीब आदमी बेचारे क्या है, ठूस ठूस के जा रहे हैं बिल्कुल जानवरों की तरह, है ना। फिर स्लीपर में उससे कम भीड़, फिर उससे थर्ड एसी में और कम भीड़, फिर सब सेकंड एसी में और कम भीड़, फर्स्ट एसी में बेचारा अकेला बंदा मस्त होके जा रहा है, यानी कि नंबर कम हो रहे हैं। तो मेरे बच्चों जब नंबर कम होते हैं तो समझ जाओ तुम्हारा स्टेटस बढ़ रहा है, तुम्हारी औकात बढ़ रही है। Are you getting my point? तो यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पे इस वाले क्वेश्चन में क्या करवाया मैंने, नंबर ही तो कम हुए थे, 396 से कितने रह गए थे आप, 4 रह गए थे। यानी जब 4 रह गए तो समझ जाओ कि आप राइट ट्रैक पे थे। Are you getting my point? तो जब नंबर कम होने लगे समझ जाओ बिल्कुल राइट ट्रैक पे जा रहे हो। एक और एग्जांपल लेता हूं, सी एवरीवन, मान लो कि एक रेस चल रही है, ये एक रेस चल रही है, ठीक है। एक और एग्जांपल, नंबर कम, मेरी नंबर थ्योरी है ये, ध्यान से सुन लेना, number theory of Gaurav Babu. क्या है ये नंबर थ्योरी, सुनो। मान लो रेस, ये स्टार्टिंग पॉइंट है रेस का, this is the starting point, और ये फिनिशिंग पॉइंट है, ये फिनिश पॉइंट है। यहां पर रेस चल रही है, रेस में 1 2 3 4 5 6 हजारों लाखों लोग, हजारों लोग, मान लो 500-600 लोग यहाँ रेस में खड़े हैं। ये स्टार्टिंग पॉइंट पर हजारों लोग, लाखों, मतलब लाखों बोल रहा हूं मैं, 500 लोग मान के चलो खड़े हुए हैं इस रेस में, 500 लोग खड़े हुए हैं। और मान के चलो कि ये जो लाल वाला बंदा है, ये आप हो, ये आप हो। अब जब आप अपने दाएं देखते हो तो आपको दिखता है 100 आदमी इधर खड़े हैं, आप अपने आगे देखते हो तो 100 आदमी इधर खड़े हैं, आप अपने इधर देखते हो तो 100 आदमी इधर खड़े हैं, आप अपने इधर देखते हो तो 100 आदमी इधर खड़े हैं। मतलब आप भीड़ से घिरे हुए हो, और आप भीड़ से घिरे हुए, अब रेस चालू होती है, रेस चालू हुई, सब लोग भागने लगे, भागने लगे, भागने लगे, भागने लगे, आप थोड़ा सा यहाँ पहुंचे, आपने देखा कि अरे 400 200 आदमी इधर, 100 आदमी इधर, 100 आदमी इधर, 100 आदमी, अभी भी आप भीड़ से घिरे हुए हो। मतलब भीड़ से जब तक आप घिरे हो तब तक इसका मतलब है आपको सक्सेस नहीं मिलने वाली। क्यों? क्योंकि अभी भी आपके इधर 100 आदमी, इधर 100 आदमी, दाएं बाएं आगे पीछे सारे जगह 100 आदमी आपके घूम रहे हैं, वो भी रेस के हिस्से बने हुए और आप भी उनके साथ चले जा रहे हो। अगर ऐसा रहा तो क्या आप रेस जीत पाओगे? कभी नहीं जीत पाओगे। अगर ऐसा रहा कि यहाँ भी 100 आदमी हो, आपके आगे भी 100 आदमी, बगल में 100 आदमी, पीछे 100 आदमी, तो इसका मतलब आप बीच में फंसे हुए हो, तो क्या इस कंडीशन में आप रेस जीत पाओगे? कभी नहीं जीत पाओगे। अगर आपको ये रेस जीतनी है, अगर आपको ये रेस जीतनी है तो क्या करना होगा? आपको कुछ एक्स्ट्रा, कुछ अलग एफर्ट लगाना पड़ेगा। जैसे आप कुछ अलग एफर्ट लगाएंगे, मान के चलो कि आपने ज्यादा ताकत लगाई, आपने भागने का तेज प्रयास किया, तो धीरे धीरे आप देखोगे कि आप आगे आने लगोगे। जब आप आगे आने लगोगे तो आप देखोगे कि आपके बगल में जो अभी 100 बंदे थे वो 20 रह गए, 20 यहाँ रह गए, आगे 20 रह गए। फिर आपने और एफर्ट लगाया तो आपने देखा कि अरे अब तो यहाँ 10 रह गए, यहाँ 10 रह गए, मेरे आगे भी एक बंदा चल रहा है। फिर आपने और एफर्ट लगाया तो आपने देखा कि आपके इधर 2 बंदे रह गए, आपके इधर 2 बंदे रह गए और आप अकेले भाग रहे हो। इसका मतलब क्या है? धीरे धीरे नंबर कम हो रहा है और आपने देखा आप अकेले भाग रहे हो। जैसे आप अकेले हुए, जैसे आप अकेले हुए, ना आपके इधर कोई है, ना इधर कोई है, ना इधर कोई है, आप केवल अकेले भाग रहे हो। और अगर आप अकेले भाग रहे हो, इस बात का मतलब क्या है? इस बात का मतलब है कि आप रेस जीतने वाले हो। इस बात का मतलब है कि आप रेस जीतने वाले हो। तो क्या ये बात आपकी समझ में आई मेरे बच्चों? तो अगेन, जब तक भीड़ में चल रहे थे तब तक जीतने के कोई चांस नहीं थे। जब तक भीड़ में चल रहे थे, चारों तरफ भीड़ थी, कोई जीतने के चांस नहीं थे। लेकिन आपको भीड़ से निकलना ही पड़ेगा, आपको एक्स्ट्रा एफर्ट्स डालने ही पड़ेंगे। जैसे ही आपने एक्स्ट्रा एफर्ट्स डाले, क्या हुआ? जैसे ही आपने एक्स्ट्रा एफर्ट डाले, आपने देखा धीरे धीरे नंबर कम होने लगे। जो बंदे अभी मेरे बगल में 100-100 बंदे चल रहे थे, जो 100-100 बंदे भी चल रहे थे, वो 100-100 बंदों में से कितने रह गए? धीरे धीरे 20 रह गए, 10 रह गए, 2 रह गए, और एक टाइम ऐसा है कि मैं अकेला रह गया। और जैसे ही आप अकेले हुए, जैसे ही आप अकेले हुए, क्या बोल रहा हूं मैं, अकेले, जैसे ही आप अकेले हुए तो बेटा अकेले का मतलब है सक्सेस। समझ में आ रही है बात? तो आप कहां पहुंच गए? फिनिशिंग लाइन पर पहुंच गए। तो सक्सेस होने के लिए आपको अकेला होना ही पड़ेगा। तो मेरे बच्चों, जब नंबर कम होने लगते हैं, यहाँ क्या था, भीड़ थी, नंबर ज्यादा थे, तो जैसे ही नंबर कम होने तो आप क्या हो रहे हो, जीत रहे हो। तो जब भी नंबर कम होने लगे समझ जाओ कि आप सक्सेस की तरफ जा रहे हो। एक और एग्जांपल देता हूं, बैंक में जाते हैं हम लोग, बैंक में कितने मैनेजर होते हैं? बैंक में मैनेजर होता है एक, क्लर्क कितने होते हैं? क्लर्क होते हैं 5 से 6। औकात किसकी ज्यादा है? बैंक के मैनेजर की, इसलिए नंबर कितने हैं? कम। नंबर कितने हैं? कम। Are you getting my point? तो जितना बड़ा लेवल उतने नंबर कम। वही मैं बता रहा हूँ, बड़ी इतनी देर से मैं यही बता रहा हूँ कि आप नंबर जब कम होते हैं तो समझ लो आपकी औकात बढ़ रही है। प्राइम मिनिस्टर कितने होते हैं देश में? एक। मिनिस्टर कितने होते हैं? सैकड़ों, सैकड़ों मिनिस्टर होते हैं, फलाना मिनिस्टर, ढीका मिनिस्टर, लेकिन प्राइम मिनिस्टर कितने होते हैं? एक। यानी जितनी बड़ी औकात उतने ही नंबर कम, जितनी बड़ी औकात उतने नंबर कम। इस बात को दिमाग में बैठा लो, जितनी बड़ी आपकी औकात उतने नंबर कम। यानी कि जब नंबर कम होने लगे, जब आप भीड़ से हटने लगो, जब आप अपने आप को अकेला पाओ, तो समझ जाओ कि राइट ट्रैक पे जा रहे हो। ठीक है गाइस, तो always remember this number theory, when number is less then your status will be high. Are you getting my point? तो मेरे बच्चों, क्या ये बात समझ में आ गई कि जब नंबर घटने लगते हैं तो समझ जाओ आप राइट ट्रैक पर जा रहे हो। किस पर जा रहे हो? राइट ट्रैक पर जा रहे हो। उस टाइम पे आपको डर लगेगा, बिल्कुल लगेगा कि मैं अकेला पढ़ रहा हूं, लेकिन समझ जाना कि तुम राइट ट्रैक पे हो, क्योंकि हर किसी की औकात नहीं होती आईएएस बनने की, हर किसी की औकात नहीं होती गेट को क्रैक करने की, हर किसी की औकात नहीं होती बड़े लेवल पर जाने की। इसलिए मेरे बच्चों, अगर आपको अपनी औकात बनानी है, अपना स्टेटस बनाना है, तो आज आपको जो अकेलापन है ना, इसको अपनी ताकत बनाना होगा। और ये ताकत बनाना नहीं, ये ऑटोमेटिकली ताकत ही है। बस आपको बिलीव करना है कि मैं जो काम कर रहा हूं वो बिल्कुल सही कर रहा हूं। और जिस दिन आप अपने आप को अकेला पाओ, समझ जाओ बिल्कुल राइट ट्रैक पे हो। तो क्या आप अकेला बनना चाहते हो? यस और नो? अगर इसका आंसर यस है तो मेरे बच्चों ध्यान से सुन लो। अगर इसका आंसर यस है तो ध्यान से सुन लो एक बात कि जिनमें अकेले चलने का हौसला होता है, जिनमें अकेले चलने का हौसला होता है, एक दिन उनके पीछे काफिला होता है। आ रही बात समझ में? तो मेरे बच्चों, अगर आपके अंदर अकेले चलने का हौसला है तो एक दिन आपके पीछे काफिला जरूर होगा। This is my promise. तो अपने आप पे बिलीव करिए और इस बात को हमेशा याद रखिएगा कि जिनमें अकेले चलने का हौसला होता है, एक दिन उनके पीछे काफिला होता है। तो मेरे बच्चों, आज से अगर आप अकेले हो तो प्रॉमिस करो अपने आप से कि आप उसको ताकत मानोगे, ना कि अपनी कमजोरी। समझ में आ गई बात? तो I hope कि जो मैं समझाना चाह रहा हूं आपकी समझ में आ चुका होगा मेरे बच्चों। तो wish you all the very best, और इस बात को ध्यान रखेंगे कि आपका ये अकेलापन ही आपकी सबसे बड़ी ताकत है। तो thank you guys. तो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, और GPS live code, इस GPS live code को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा फैला दीजिए ताकि जो बच्चे नीडी हैं उनको 10% का डिस्काउंट मिल सके। तो thank you so much guys for watching this video, all the very best.